Hello friends, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Lava Agni Android mobile phone में आप जो है lock screen notification setting को आप जो है डिसेबल कैसे कर सकते हैं, यानी कि ऑफ कैसे कर सकते हैं। और ये lock screen notification setting जो है डिसेबल करने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी, आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने जा रहा हूँ। तो चलिए यहाँ पर जो है वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फोन में सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। इसके बाद आपको नीचे की साइड में आना है, यहाँ पर आपको डिस्प्ले का ये ऑप्शन मिल जाएगा, इसे सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको डिस्प्ले के इस पेज में जो है नीचे की साइड आएंगे तो यहाँ पर आपको lock screen डिस्प्ले का ऑप्शन मिलेगा, इसे सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको जो है नेक्स्ट पेज में lock screen का ये ऑप्शन मिल जाएगा, ठीक है, इसे आपको सिलेक्ट कर लेना है। अब ये lock screen का छोटा सा पेज ओपन होगा, इसमें आपको जो है थर्ड ऑप्शन सेलेक्ट करना है, ठीक है। तीसरे ऑप्शन पे मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ, don't show notification at all, ठीक है। Don't show notification ये जो ऑप्शन है इसके सामने वाले सर्कल पे आपको टिक मार्क लगा लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये सेटिंग आपकी डिसेबल हो जाती है, ठीक है। अभी सेटिंग जो है डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करेगी ये मैं आपको समझा देता हूँ। तो यहाँ पर जो है ये आपका मोबाइल फ़ोन जब lock screen पे होगा, ये देखिए मेरे मोबाइल फ़ोन की lock screen है, तो अगर कोई भी नोटिफिकेशन आपके मोबाइल फ़ोन पे आएगा, ठीक है, तो मोबाइल फ़ोन पे आएगा तो आपको इस lock screen पे दिखाई नहीं देगा यहाँ पर, ठीक है। कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो आपके एप्लीकेशन के अंदर तो चला जाएगा, ठीक है, फ़ोन में, लेकिन lock screen पे वो नोटिफिकेशन दिखाई नहीं देगा, कोई भी नोटिफिकेशन होगा तो, ठीक है। तो ये सेटिंग जो है डिसेबल करने के बाद कुछ इस तरीके से काम करती है, ठीक है। अब मैं आपको जो है इस सेटिंग को ढूंढने का एक शॉर्टकट तरीका बता देता हूँ कि कैसे आप इस सेटिंग को शॉर्टकट तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन में कैसे ढूंढ सकते हैं। इसके लिए आपको करना क्या है, मोबाइल का सेटिंग पेज ओपन करना है। सबसे ऊपर आपको सर्च सेटिंग का ऑप्शन दिया हुआ है, इसे सिलेक्ट करना है। अब यहाँ पर आपको सर्च बार में टाइप करना है lock screen डिस्प्ले, ठीक है, lock screen डिस्प्ले इस तरीके से। तो यहाँ पर आपको नीचे की साइड ये ऑप्शन शो हो जाएगा lock screen डिस्प्ले का, और यहाँ पर इसे सेलेक्ट कर लेना है। इससे होगा क्या कि आपका मोबाइल फ़ोन आपको डायरेक्ट इस सेटिंग पेज में लेकर आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आप आने के बाद इसे ईजिली सिलेक्ट करके डिसेबल कर सकते हैं, ठीक है। तो ये मैंने आपको एक शॉर्टकट तरीका बताया इस सेटिंग को ढूंढने का।